फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे deled1stsemester के बारे में। दोस्तों आज का हमारा जो विषय है वह है बाल विकास। इसमें दोस्तों हम लोग जो अति लघु उत्तरीय जो प्रश्न है उसके बारे में दोस्तों हम लोग देखेंगे, ठीक है। ये वही प्रश्न दोस्तों जो इससे पहले deled एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। अगर दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों के लिए ऐसे वीडियो बनाता रहता हूँ। चलिए दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं। इसमें जो पहला प्रश्न है कौन सा देख लेते हैं। समान के समान अर्थात जैसे माता पिता होते हैं उसकी संतान भी वैसी होती है, यह वंशानुक्रम के किस नियम के अंतर्गत आता है? तो दोस्तों ये जो कथन है इसमें पूछा है कि ये जो वंशानुक्रम के किस नियम के अंतर्गत आता है, तो यह दोस्तों किसके अंतर्गत आता है? यह समानता का नियम के अंतर्गत आता है। अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न में देखेंगे। इसमें दोस्तों क्या प्रश्न पूछा, चलिए उसके बारे में देख लेते हैं। बाल विकास की किसी एक परिभाषा का उल्लेख कीजिए। इसमें पूछ रहा कि जो बाल विकास की परिभाषा एक बताइए, तो हम लोग देख लेते हैं जेम्स ड्रेवर के अनुसार बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है, जो बाल मनोविज्ञान मनोविज्ञान की वह शाखा है जिसमें जन्म से परिपक्वावस्था, ठीक है, मतलब कि इसमें बता रहा है कि जन्म से परिपक्व जो अवस्था है तक तो विकसित हो रहे मानव का अध्ययन किया जाता है। अब हम लोग दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न में देखेंगे। इसमें क्या प्रश्न पूछा है कि बाल विकास के दो क्षेत्रों के नाम लिखिए। इसमें पूछ रहा है कि जो बाल विकास है इसके दो क्षेत्र, तो पहला क्षेत्र कौन सा आएगा हम लोग देख लेते हैं। बालक की वैयक्तिक भिन्नताओं का अध्ययन करना, ठीक है, अध्ययन। और दूसरा आपको क्या आएगा, समायोजन संबंधी समस्या का अध्ययन करना। अब हम लोग अगले प्रश्न देखेंगे। इसमें प्रश्न क्या पूछा है चलिए देख लेते हैं। बालक की वृद्धि कब रुक जाती है? तो जो बालक का विकास होता है, मतलब कि सॉरी दोस्तों, विकास तो जीवन पर्यंत चलता रहता है, जो बालक की वृद्धि कितना वो किशोरावस्था के बाद रुक जाती है, ठीक है। वृद्धि और विकास में बहुत अंतर होता है। जो आपका वृद्धि एक सीमित समय के लिए होती है और जो आपका विकास होता है वह जीवन पर्यंत चलता रहता है। अब हम लोग दोस्तों अगले प्रश्न में देखेंगे। इसमें क्या प्रश्न पूछा है कि बाल विकास के अंतर्गत बाल्यावस्था की अवधि कौन सी मानी जाती है? तो दोस्तों जोन्स के अनुसार हम लोग देख लेते हैं जो बाल्यावस्था जो चाइल्डहुड है उसकी छः से लेके बारह वर्ष तक मानी जाती है। एक और प्रश्न इसमें देखते हैं, क्रंदन, बलबलाना, हाव भाव, वाक्य निर्माण बालक में किस आयाम के विकास की अवस्थाएं होती हैं? तो दोस्तों वह शैशवावस्था के जो सब उसके गुण हैं। अब नेक्स्ट प्रश्न में बात करेंगे। इसमें दोस्तों प्रश्न पूछ ले, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये अक्सर यूपी टेट एग्जाम में भी पूछ ले जाते हैं। स्टेनले हॉल ने किशोरावस्था को कौन सी अवस्था कहा है? तो स्टेनले जो हॉल है इन्होंने किशोरावस्था को तनाव, दबाव और संघर्ष की अवस्था कहा है या माना है। अब हम लोग अगले प्रश्न में देखेंगे। इसमें क्या प्रश्न पूछा है चलिए देख लेते हैं। पर्यावरण किन शब्दों से मिलकर बना है? तो पर्यावरण दो शब्दों से मिलकर बना है, परिधन आवरण, परि का अर्थ होता है चारों ओर और आवरण मतलब ढका हुआ या ढकने वाला। अब और एक प्रश्न देख लेते हैं, वातावरण एक परिभाषा इसमें पूछ लिया गया है, ठीक है। चलिए हम लोग देख लेते हैं जिस बस्ट के अनुसार या उनके शब्दों में वातावरण वह हर वस्तु है जो किसी अन्य वस्तु को घेरे हुए है, ठीक है। वातावरण वह हर वस्तु जो किसी अन्य वस्तु को घेरे हुए है और उस पर सीधे अपना प्रभाव डालती है इन्वायरमेंट का। अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, इसमें एक कथन है वो पूछ लिया है। बुद्धिमान माता पिता के बच्चे बुद्धिमान, साधारण माता पिता के बच्चे साधारण और मंद बुद्धि रचना की दृष्टि से भी माता पिता के समान होते हैं। माता पिता के बच्चे क्या होते हैं? मंद बुद्धि होते हैं। तो यह कथन किसका है? तो दोस्तों यह कथन जो है सोरेंस, सॉरी दोस्तों सोरेनसन का है, ठीक है। इन्होंने ये कथन दिया था। अब हम लोग अगले प्रश्न में देखेंगे दोस्तों, इसमें क्या प्रश्न पूछा है, चलिए देख लेते हैं। विभिन्नता के नियम से आप क्या समझते हैं? चलिए हम लोग देख लेते हैं किसका, विभिन्नता का नियम, ठीक है। इस नियम के अनुसार बालक अपने माता पिता के बिल्कुल समान न होकर कुछ भिन्न होता है, ठीक है। इस नियम के अंतर्गत जो बालक जन्म लेता है वह अपने माता पिता से बिल्कुल भिन्न होता है, ठीक है। इसी प्रकार एक ही माता पिता के बालक एक दूसरे के समान होते हुए भी बुद्धि, रंग, स्वभाव एक दूसरे से भिन्न होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों हम लोग देखेंगे, इसमें क्या प्रश्न पूछा है कि पुरुष एवं स्त्री के प्रत्येक कोष में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो दोस्तों ये तेईस तेईस गुणसूत्र होते हैं, जिसको आप क्रोमोसोम्स के नाम से भी जानते हैं। और एक और प्रश्न इसमें क्या पूछा है कि संयुक्त कोष में गुणसूत्रों के कितने जोड़े होते हैं? तो दोस्तों ये तेईस जोड़े होते हैं। अब हम लोग अगले प्रश्न में देखेंगे, इसमें क्या प्रश्न पूछा है कि तुम मुझे एक दर्जन बालक और उनके विकास के लिए मेरे कहने के अनुसार वातावरण लाओ, मैं उन्हें जो को डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, कलाकार बना सकता हूँ। यह विचार किसने दिया? तो दोस्तों यह विचार बहुत ही फेमस है, यह जो व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक है वो वाटसन ने दिया था, ठीक है। अब हम लोग अगले प्रश्न बात करें, इसमें पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत से संबंधित कितने पक्षों का अध्ययन किया? तो जो जीन पियाजे हैं उनके बारे में देख लेते हैं। पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत से संबंधित चार पक्षों का अध्ययन किया। चलिए नेक्स्ट में प्रश्न आएगा, चार पक्षों का नाम देख लेंगे उसको। नेक्स्ट प्रश्न पर देखेंगे, इसमें क्या पूछा है कि पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएं लिखिए। चलिए दोस्तों देख लेते हैं, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की मुख्य कितनी अवस्थाएं? चार अवस्थाएं हैं, ठीक है। पहला कौन सा आपका है? संवेदी पेशी अवस्था, जिसको इंद्रिय जनित गामक अवस्था के नाम से भी आप जानते हैं, ठीक है। और दोस्तों जो इसका जीवन काल होता है यह जीरो से कितना होता है दोस्तों, दो वर्ष, मतलब जन्म से दो वर्ष का होता है। और दूसरा आपका क्या है, प्राक संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। इसका दोस्तों कितना होता है, दो से सात वर्ष का होता है। और दोस्तों हम लोग नेक्स्ट देखेंगे कि तीसरा मूर्त संक्रियात्मक या मूर्त संक्रिया काल अवस्था, ठीक है। इसका दोस्तों कितना होता है, सात से बारह वर्ष के लिए होता है। और आपका नेक्स्ट देखेंगे औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, जिसको आप ग्यारह से लेके पंद्रह तक मानते हैं, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग नेक्स्ट प्रश्न पर देखेंगे, चलिए देख लेते हैं। इसमें क्या पूछा है कि जीन पियाजे द्वारा प्रतिपादित बालक के संज्ञानात्मक विकास से संबंधित तीसरी अवस्था क्या कहलाती है, ठीक है। तो इससे पहले दोस्तों मैं आपको तीसरा बताया था, जिसको मूर्त क्रियाकाल अवस्था के नाम से जानते हैं या मूर्त संक्रियात्मक अवस्था भी इसको बोलते हैं। तो जिसे एक और नाम से भी जानते हैं, प्रत्यक्ष या स्थूल संक्रियात्मक अवस्था के नाम से भी जानते हैं। अगले प्रश्न देखते हैं, इसमें क्या पूछा है कि जीन पियाजे ने बालक के संज्ञानात्मक विकास में किन दो प्रक्रियाओं का वर्णन किया है? तो वह किन किन के किया है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था एवं औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों हम लोग देखेंगे, इसमें क्या प्रश्न है कि जीन पियाजे ने बालक के संज्ञानात्मक विकास के अंतर्गत अनुकूलन क्रिया का विभाजन किन दो उप प्रक्रियाओं में किया है? तो दोस्तों चलिए इसका आंसर देख लेते हैं। जीन पियाजे ने बालक के संज्ञानात्मक विकास के अंतर्गत अनुकूलन क्रिया का विभाजन किसके अनुसार दोस्तों, वह आत्मसातीकरण एवं सामंजस्य उपक्रियाओं में किया है जीन पियाजे ने। अब नेक्स्ट प्रश्न हम देखेंगे, इसमें क्या प्रश्न पूछा है कि बाल विकास के अंतर्गत शैशवावस्था की आयु कितनी होती है? तो दोस्तों जो शैशवावस्था की आयु है वह जीरो से पाँच वर्ष, ठीक है। ये अक्सर हर एक बुक में मिलेगा, जीरो से पाँच वर्ष। अब नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, इसमें क्या प्रश्न पूछ लिया कि बालक के केंद्रक में सामान्यतः कितने गुणसूत्र होते हैं? तो बालक के केंद्रक में सामान्यतः छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न, इसमें क्या प्रश्न पूछा चलिए देख लेते हैं। बालक के कोषों एवं पेशियों में समय के साथ साथ होने वाला परिवर्तन जिसका कारण वह निश्चित समय पर ही कोई कार्य करने के योग्य होता है, क्या कहलाता है? तो दोस्तों वह परिपक्वता कहलाता है। अगले प्रश्न में हम लोग देखेंगे, इसमें क्या प्रश्न पूछा है कि शारीरिक विकास की दो विशेषताएं लिखिए। चलिए पहली विशेषताएं हम लोग देख लेते हैं। शारीरिक विकास का एक निश्चित समय होता है, क्योंकि शारीरिक विकास का एक निश्चित समय होता है, यह एक निश्चित समय के लिए ही इसका विकास होता है, उसके बाद यह रुक जाता है। और आपका सेकंड क्या होगा, शारीरिक विकास की गति विभिन्न अवस्थाओं में भिन्न भिन्न होती है, ठीक है। जो अवस्थाएं हैं शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था, तो इन तीनों में ये क्या है, भिन्न भिन्न रूप से इनकी शारीरिक विकास होता है। अब दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न संवेग से पूछ लिया, संवेग से आप क्या समझते हैं? चलिए जस्ट शील्ड के अनुसार हम लोग देख लेते हैं। संवेग शब्द आवेश में आने, भड़क उठने अथवा उत्तेजित होने की दशा को सूचित करता है। जो आपका संवेग है वह आवेश में आने या भड़क उठने या उत्तेजित होने की दशा को आप क्या करता है, सूचित करता है, वही आपका संवेग है। ठीक है, अब हम लोग संवेग की दो विशेषताएं हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं, जो पहली विशेषता है उसके बारे में देख लेते हैं। संवेग क्या होता है, वो सार्वभौमिक होता है या होते हैं। दूसरा आपका है संवेग अनायास या आकस्मिक उत्पन्न हो जाता है, मतलब अचानक ये उत्पन्न हो जाता है किसी भी चीज के क्रिया कर। प्रश्न दोस्तों देख लेते हैं, इसमें क्या प्रश्न पूछा है। चलिए भाषा क्या है, चलिए भाषा की परिभाषा हम लोग देख लेते हैं। भाषा भावों की अभिव्यक्त का माध्यम है। भाषा क्या है, किसी भी भाव को अभिव्यक्त करने का एक माध्यम है। मानव अपने विचारों का आदान प्रदान भाषा के माध्यम से करता है। स्टार्ट के अनुसार हम लोग देख ले, देख लेते हैं। व्यापक अर्थों में भाषा का आशय निसंदेह ऐसे साधन से है जिसके द्वारा अर्थ एवं भाव का लोगों के बीच संप्रेषण होता है। ठीक है, अब अगले प्रश्न हम लोग देखेंगे, इसमें क्या प्रश्न पूछा है कि भाषा की एक परिभाषा। चलिए एक डॉक्टर भोलानाथ तिवारी हैं, उनके अनुसार देख लेते हैं। भाषा क्या है, निश्चित प्रयत्न के फलस्वरूप मनुष्य के मुख से निःसृत व सार्थक ध्वनि समष्टि है जिसका विश्लेषण और अध्ययन हो सके। एक और प्रश्न देख लेते हैं, इसमें क्या पूछा है कि बुद्धि की कोई एक परिभाषा दीजिए। चलिए बुद्धि की परिभाषा हम लोग देख लेते हैं। वेस्लर के अनुसार बुद्धि एक समुच्चय या सार्वजनिक क्षमता है। बुद्धि क्या एक समुच्चय या सार्वजनिक क्षमता है जिसके सहारे व्यक्ति उद्देश्यपूर्ण क्रिया करता है, विवेकशील चिंतन करता है। बुद्धि के सहारे क्या करता है व्यक्ति, एक उद्देश्यपूर्ण क्रिया करता है या विवेकशील चिंतन करता है तथा वातावरण के साथ वह प्रभावकारी ढंग से समायोजन करता है, एक बुद्धि के सहारे। आप दोस्तों बुद्धि की कोई चार विशेषताएं चलिए हम लोग देख लेते हैं। पहली विशेषता क्या है बुद्धि की, बुद्धि पर्यावरण से समायोजन की योग्यता है। दूसरा क्या है, बुद्धि अमूर्त चिंतन की योग्यता है। और तीसरा क्या है, बुद्धि पूर्व अनुभवों से ज्ञान एवं पूर्व अर्जित ज्ञान से लाभ उठाने की ये योग्यता है। ये सब क्या है, बुद्धि की विशेषताएं हैं। और चौथा क्या है, बुद्धि समस्या समाधान की योग्यता है। अब हम लोग अगले प्रश्न देखेंगे, इसमें प्रश्न पूछ लिया है कि वह शक्ति जिसके कारण व्यक्ति किसी कार्य को करने या ना करने के लिए बाध्य हो जाता है क्या कहलाता है? तो दोस्तों वह दृढ़ इच्छा शक्ति कहलाता है। एक और प्रश्न, थॉर्नडाइक ने बुद्धि के कितने प्रकार बताए हैं? जो थॉर्नडाइक है उन्होंने बुद्धि के तीन प्रकार बताए हैं। पहला है सामाजिक बुद्धि, ठीक है, दूसरा है अमूर्त और तीसरा है मूर्त बुद्धि, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न में देखेंगे, इसमें क्या प्रश्न पूछा है कि बुद्धि परीक्षण की दो सीमाएँ लिखिए। चलिए पहली सीमाएँ इसकी देख लेते हैं। एक ही परीक्षण विभिन्न अवसरों पर अलग-अलग फल देता है, ठीक है। एक ही परीक्षण क्या करता है, विभिन्न अवसरों पर अलग-अलग फल देता है, अतः यह विश्वसनीय भी नहीं कहा जा सकता। और आपको सेकेंड देख लेते हैं, अनेक सावधानी के बाद भी ये जन्मजात योग्यता का मापन नहीं कर पाते हैं। अब हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट प्रश्न, व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण के चार उदाहरण दीजिए। चलिए चार उदाहरण हम लोग देख लेते हैं। पहला है बिने साइमन बुद्धि स्केल, और आपका सेकेंड है स्टैन सॉरी दोस्तों स्टैनफोर्ड बिने स्केल, और तीसरा आपका क्या है कोहज ब्लॉक डिजाइन परीक्षण, और आपका फोर्थ है भाटिया क्रियात्मक परीक्षण। ये सब बुद्धि परीक्षण के उदाहरण है चार। अब हम लोग अगले प्रश्न देखेंगे, इसमें क्या प्रश्न पूछ गया कि बुद्धि परीक्षण को समान रूप से कितने वर्गों में विभाजित किया जाता है? तो बुद्धि परीक्षण को सामान्य रूप से दो वर्गों में विभाजित किया जाता है। पहला क्या है, व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण, दूसरा क्या है, सामूहिक बुद्धि परीक्षण। अब नेक्स्ट प्रश्न क्या पूछ लिया कि सामूहिक बुद्धि परीक्षणों के चार उदाहरण दीजिए या लिखिए। ठीक है, पहला हम लोग देख लेते हैं आर्मी अल्फा परीक्षण, ठीक है, ये कौन सा है, यह सामूहिक बुद्धि परीक्षण के उदाहरण है। दूसरा है आर्मी सामान्य वर्गीकरण टेस्ट है। तीसरा क्या है, डॉक्टर सोहन लाल बुद्धि परीक्षण है, और चौथा आपका है आर्मी बीटा परीक्षण। अगले प्रश्न क्या है इसमें दोस्तों, प्रश्न पूछ लिया कि सृजनात्मकता की एक परिभाषा लिखिए। चलिए क्रो एंड क्रो के अनुसार हम लोग देख लेते हैं। सृजनात्मकता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक क्या है, प्रक्रिया है। नेक्स्ट प्रश्न, इसमें क्या प्रश्न पूछा है कि सृजनात्मकता की एक विशेषताएँ लिखिए। चलिए हम लोग इसके एक विशेषताएँ देख लेते हैं। सृजनात्मकता व्यक्ति के पूर्व अनुभव पर आधारित होती है, ठीक है, ये किसके व्यक्ति के जो पूर्व अनुभव है उसी के ऊपर ये आधारित होती है। पूर्व अनुभव पर आधारित ज्ञान जितना सार्थक होता है, व्यक्ति में सृजनात्मकता उतनी ही अधिक पाई जाती है, क्योंकि व्यक्ति जो पूर्व ज्ञान से एक नवीन ज्ञान की ओर रचना करता है। इसलिए दोस्तों इसमें पूर्व ज्ञान की अधिकता बताई गई है। अब हम लोग अगले प्रश्न देखेंगे, इसमें क्या पूछा है कि सृजनात्मकता है उस उससे आप क्या समझते हैं या उसका क्या आशय है। चलिए इसको हम देख लेते हैं। इसको अंग्रेजी शब्द में क्रिएटिविटी का हिंदी रूपांतरण है।
इस शब्द का प्रयोग साधारणतः क्रियात्मकता, उत्पादक या उत्पादन, रचनात्मकता आदि में होता है। अर्थात सृजनात्मकता का अर्थ सृजन करना, मतलब कोई नई चीज़ों का निर्माण करना, उत्पन्न करना आदि से है। अब नेक्स्ट प्रश्न इसमें क्या पूछा है कि बच्चों के भाषा विकास में अवरोधक दो कारण बताइए। तो जो बच्चों के भाषा विकास में पहला उसका स्वास्थ्य है, दूसरा उसकी बुद्धि। अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न क्या प्रश्न पूछा, चलिए इसको देख लेते हैं। बालक के संवेगात्मक विकास से संबंधित विकासात्मक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? तो देख लेते हैं, वो विकासात्मक जो सिद्धांत का प्रतिपादक इरिक्सन जो महोदय हैं उन्होंने किया था। अगले प्रश्न में देख लेते हैं, इसमें प्रश्न पूछ लिया कि अशिक्षित व्यक्ति बालकों की बुद्धि का मापन किस परीक्षण से करते हैं? ठीक है, तो अशिक्षित व्यक्ति बालकों की बुद्धि का मापन आर्मी बीटा परीक्षण से करते हैं। अगले प्रश्न हम लोग देखेंगे, इसमें क्या प्रश्न पूछ लिया कि गिलफोर्ड या सॉरी दोस्तों गिलफोर्ड होगा, ठीक है, गिलफोर्ड ने बुद्धि के त्रिआम सिद्धांत के अंतर्गत किन तीन विधाओं में मानसिक योग्यताओं का वर्गीकरण किया है? तो वो देख लेते हैं, किन विधाएँ संक्रिया है, दूसरा विषय वस्तु, तीसरा उत्पादक है। अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, इसमें प्रश्न क्या पूछा है कि बुद्धि की वह मनोस्थिति जिसके द्वारा वहाँ विभिन्न परिस्थितियों में व्यक्तिगत तथा सामाजिक समायोजन करने में समर्थ होता है कहलाता है। तो दोस्तों चलिए इसकी परिभाषा हम लोग देख लेते हैं। बालक की वह मनोस्थिति जिसके द्वारा वहाँ विभिन्न परिस्थितियों में व्यक्तिगत तथा सामाजिक समायोजन करने में समर्थ होता है, वह क्या बोलाता है? वह मानसिक स्वास्थ्य कहलाता है। अब दो, दोस्तों हम लोग देखेंगे नेक्स्ट प्रश्न, ठीक है, इसमें क्या प्रश्न पूछा है कि जन्म के समय शिशुओं के भीतर कितने संवेग पाए जाते हैं? तो दोस्तों जन्म के समय शिशुओं के अंदर तीन संवेग, भय, क्रोध और स्नेह पाए जाते हैं। नेक्स्ट प्रश्न दोस्तों क्या है, इसमें देख लेते हैं। बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत का प्रतिपादक किसने किया था? तो दोस्तों जो बुद्धि के बहुकारक सिद्धांत का प्रतिपादक जो जो प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक है वो थॉर्नडाइक हैं, इन्होंने दोस्तों किया था। अब हम लोग अगले प्रश्न देखेंगे, इसमें क्या प्रश्न पूछा है कि सामान्य बौद्धिक स्तर के बालकों की बुद्धि लब्धि कितनी होती है? तो दोस्तों वो नब्बे से लेके एक सौ नौ या एक सौ दस होती है। अब नेक्स्ट प्रश्न में देखेंगे, इसमें क्या प्रश्न पूछा है कि वैयक्तिक एवं सामूहिक बुद्धि परीक्षण में मुख्य अंतर क्या है? ठीक है, वैयक्तिक एवं सामूहिक बुद्धि परीक्षण में अंतर जो मुख्य अंतर है, तो चलिए देख लेते हैं इसका उत्तर हम लोग। व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण में प्रशिक्षित एवं सामूहिक बुद्धि परीक्षण में समान योग्यता वाले लोगों का परीक्षण होता है। ठीक है, और जो इसमें बता रहा है कि, कि जो व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण है इसमें प्रशिक्षित एवं प्रशिक्षित लोग होते हैं और आपका सामूहिक बुद्धि परीक्षण में सामान्य योग्यता वाले लोगों का परीक्षण होता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको मेरा कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे चैनल पर नए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों या अपने ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा जिससे सबको लाभ मिल सके। धन्यवाद।